कॉमन वेल्थ गेम्स से पहले टखने में मौच से परिशान पीवी सिंदु को उमीद है कि वहाँ बैडमिंटन की वेक्तिगद इस परधाय शुरू होने तक फिट हो जाएंगी और उन्हें पूरा विश्वास है कि भारत इन खेलों में कई पदक जीतने में सफल रहेगा 21 वे कॉमन वेल्थ गेम्स का उद्गाटन समारो चार अप्रेल को गोल्ड कोस्ट उस्ट्रेलिया के करारा स्टेडियम में होगा सिंदु मंगलवार को गोपी चंद अकैडेमी में अभ्यास करते समय चोटिल हो गई थी लेकिन इस कैन से पता चला कि उनकी चोट गंभीर नहीं है जिसे भारतिय दल और उनके प्रसंसकों को बड़ी राहत मिली 22 साल की सिंदु ने कहा तयारियों के लिहास से मेरे लिए सब कुछ सही चल रहा है दुर्भाग यासे मेरे टकने में मोच आ गई है लेकिन मुझे लगता है कि केल शुरू होने तक मुझे फिट हो जायना चाहिए मुझे उमीद है कि तब तक मैं पूरी तरह फिट हो जाऊंगी सिंदू को चार साल पहले कान से पदक से संतोष करना पड़ा था लेकिन तब से लेकर अब तक काफी कुछ बदल चुका है और वह भारत की चोटी की स्टलर है और रास्ट्र मंडल खेलों में स्वन पदक की प्र किसी तरह का दबाव नहीं बनाना चाती है उन्होंने राश्ट्र मंदर खेलों में संभावना के बारे में कहा जिम्मेदारिया महुत अधिक है और हर कोई चाहता है कि मैं जीत दर्ज करूं मुझे अपना सर्वश्रेष्ट खेल खेलना होगा और अपना खेल खेलना होगा तो फिर स्वाता हाँ आपके अनुकुल होंगे